Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम Lotus Plant के बारे में बात करेंगे। ये वही प्लांट है जो हमने बकेट में लगाया हुआ था और फिर टब में शिफ्ट किया था। Lotus से रिलेटेड सारी वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, ज़रूर चेक कीजिए। ये प्लांट हमारे पास लगभग ढाई साल से है, टू एंड हाफ ईयर से, लेकिन इसमें कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा था, ना ही कोई डिजीज़ हुई थी। लेकिन आज सुबह हमने नोटिस किया कि इस पर Aphid अटैक हो चुका है। Aphids ग्रीन और ब्लैक दोनों होते हैं, इस पर ब्लैक Aphid अटैक हुआ है। ये ज़्यादातर Chrysanthemum यानी गुलदाउदी पर आपने देखे होंगे, ब्लैक कलर के छोटे छोटे कीड़े होते हैं। बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करते हैं, लेकिन अगर इनको टाइम से कंट्रोल ना किया जाए तो ये आपके पौधे को ख़त्म भी कर सकते हैं, क्योंकि ये पौधे के स्टेम पर लगे हुए होते हैं या फिर जो पत्तियों की टहनियाँ होती हैं उन पर लगे हुए होते हैं और धीरे धीरे जो प्लांट का जो जूस होता है, प्रोटीन होता है, उसको सक कर लेते हैं और धीरे धीरे प्लांट कमज़ोर हो जाता है। तो इसको टाइम से आप नोटिस ज़रूर कीजिए और कंट्रोल कीजिए। तो आज हमने पहली बार इसको देखा है हमारे पौधे पर, कभी भी ऐसा नहीं हुआ है, जो देखकर काफ़ी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही एक दिन में इस पर अटैक हो चुका है। तो कोई बात नहीं, इसको कंट्रोल करना बहुत आसान है। Chrysanthemum पर भी हमने एक वीडियो अपलोड की हुई है, किस तरह से आप इनको कंट्रोल करें, वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। तो हम इस पौधे में कोई भी, इसके पानी में कोई भी इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करते हैं, क्योंकि अगर हम इसकी सॉइल में इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे तो उसका जो जूस है वो पानी में भी आ जाएगा। तो इसमें हम इसलिए यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि इसका जो पानी है वो बहुत से जानवर पशु पक्षी पीते हैं। जैसे कि ये एक ततैया आप देख रहे हैं जो कि वास्प होती है, ये इसका पानी पीने आती है, गिलहरी आती है, पक्षी आते हैं, कौवे आते हैं। तो इसीलिए हम अपने इस कमल के पौधे में कोई भी इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करते हैं, क्योंकि वो इनको नुकसान भी दे सकता है। तो इसलिए केवल गोबर की खाद, कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं आप। हम इसमें या तो गोबर की खाद ऐड करते हैं या जो किचन वेस्ट से हम कंपोस्ट बनाते हैं वो इसमें ऐड करते हैं। तो इनको हटाने के लिए हमने सबसे पहले एक ब्रश लिया है जो कि एक वेस्ट पेंट ब्रश है। आप टूथ ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से इनको रिमूव करना होता है। बहुत आसानी से ये हट जाते हैं क्योंकि काफ़ी छोटे होते हैं, ईजीली हट जाएंगे और ये पानी में ही गिर जाएंगे, तो हमको पानी चेंज भी करना होगा। तो हम इसमें नीम ऑयल और डिटर्जेंट वाला भी स्प्रे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसलिए यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि जो उसमें डिटर्जेंट यूज़ होगा वो अगर हम इस पर स्प्रे करते हैं तो वो पानी में ही गिरेगा और वो धीरे धीरे सॉइल पे लग जाएगा, चिपक जाएगा, उस पर एक लेयर बन जाएगी, तो वो हमारे प्लांट के लिए अच्छा नहीं होगा। तो इसलिए हम इस पर कोई भी पेस्टिसाइड यूज़ नहीं करेंगे और केवल एक ब्रश से ब्रश से इसको हटा देते हैं। तो जो काम आसानी से हो सकता है उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, केवल एक ब्रश से हटा सकते हैं। आप हाथों से भी इनको हटा सकते हैं, कोई नुकसान ये नहीं देते हैं। तो देखिए जो नई नई पत्तियां हैं उन पर भी ये लगे हुए हैं और ये इनको खिलने भी नहीं देंगे अगर हमने पे नहीं हटाया तो।
तो इस तरह से सारी पत्तियों पर से हम इसको हटा देते हैं। बहुत आसान होता है इनको हटाना। और जो बाद में एक दो कुछ कहीं रह भी गए होंगे उनको हम इसी पानी से अच्छे से वॉश कर देते हैं। तो जो हमारा पौधा है बिल्कुल ठीक हो जाएगा इससे। और अभी इस पर बहुत ज़्यादा अटैक नहीं हुआ था, हमने इसको टाइम से कंट्रोल कर लिया तो हमारा पौधा बिल्कुल स्वस्थ रहेगा इस तरह से। तो अब हम इस पानी को भी चेंज कर देंगे। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि अगर पानी में लार्वा हो जाए तो उनको किस तरह से हटाना चाहिए। तो वैसे तो आप उनको पेस्टिसाइड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम वही है कि इसमें कोई भी हम इस तरह का केमिकल यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो उसको हटाने के लिए आप पानी चेंज करते रहें। एक हफ्ते में एक बार चेंज करें। वैसे हमें कभी भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आई है लार्वा की, क्योंकि हम कभी इतना इसमें पानी ऐड नहीं करते हैं। देखिए ये जो Aphids हैं ये ऊपर भी आ रहे हैं, इनको भी हम हटा देंगे, नहीं तो ये दूसरे पौधे पर जाकर लग जाएंगे और फिर उनको नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो ये एक बेकार कप है जिससे हम सारे पानी को हटा देते हैं और उस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, दूसरे प्लांट्स में यूज़ कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सारा पानी हटा दिया है और इसमें एक जगह खाली हो गई है थोड़ी सॉइल की, तो इसमें हम एक्स्ट्रा सॉइल थोड़ी ऐड कर देंगे बाद में और फिर हम इसमें फ्रेश वाटर भर देंगे। तो लार्वा को आप किस तरह से हटाएं, देखिए कभी भी कमल के पौधे में बहुत ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरह से हम सूखी हुई पत्तियों को भी इसमें से हटा देंगे, एक सफाई भी हो जाएगी हमारे इस टब की। तो लार्वा का जो पानी होता है तो उसको अगर लार्वा हो जाए तो तो चेंज करना ही पड़ेगा, लेकिन लार्वा ना हो उसके लिए आपको क्या करना है कि आप जो जिसमें आपने कमल को लगाया हुआ है उसमें आप एक या दो इंच पानी ही रखें। तो क्या होगा, गर्मियों में वो पानी सूखता जाएगा, फिर आप उसमें शाम को फिर फ्रेश वाटर ऐड कर दीजिए। क्योंकि बहुत से लोग मछलियाँ ऐड नहीं करना चाहते हैं अपने जो ये पॉन्ड होता है इसका छोटा सा, मछलियाँ फ़िश ऐड नहीं करना चाहते हैं। अगर आप फ़िश ऐड करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है, आपका जो पॉन्ड है ये छोटा सा टब है, ये सेफ रहेगा लार्वा से। लेकिन अगर आप मछलियाँ ऐड नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए आप पॉन्ड में केवल और केवल एक या दो इंच पानी ही रखें, तो वो क्या होगा, गर्मी से सूख जाएगा शाम तक, फिर शाम को आप उसमें और पानी ऐड कर दीजिए। कमल का पौधा ऐसे नहीं मरेगा कि आप ये सोचें कि उसमें पानी सूख जाएगा तो कमल का पौधा मर जाएगा, क्योंकि इसमें अंदर ही इतना ओवर मॉइस्चर हो जाता है कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो इस तरह से पौधे में केवल एक या दो इंच पानी आप रखें और देखिए इस तरह से हम इसमें फ्रेश वाटर ऐड कर देते हैं। सफाई भी हो गई है हमारे पॉन्ड की। तो इसको हमने जो बेकार पत्तियाँ थी वो हटा दी हैं और जो इसमें Aphids गिर गए थे वो हटा दिया है पानी से। तो उस पानी को हम दूसरे प्लांट्स में देने के लिए यूज़ कर लेंगे। अब देखिए कुछ दिन के लिए हमने अपने प्लांट पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, क्योंकि एक क्वेश्चन आया था कि अगर पॉन्ड में जो हमारा ये टब है इसमें अगर काई हो जाती है, एल्गी हो जाती है तो इसको कैसे हटाना है, उसकी कोई सॉल्यूशन है? तो देखिए वैसे तो आप एल्गीसाइड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वही है वो केमिकल वाले ही होते हैं। वैसे ऑर्गेनिक एल्गीसाइड भी आते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं, नर्सरी में पूछ सकते हैं या जो प्लांट्स की शॉप होती हैं उन पर आप पूछ सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा तरीका ये होता है, जो ये एल्गी इसमें जम जाती है इसको आप किसी भी ये छलनी जो होती है एक चाय छानने वाली, तो बिल्कुल भी आप घबराएं ना, ये हमारे घर में यूज़ करने वाली छलनी नहीं है, ये एक हमारे गार्डन के लिए ही यूज़ करते हैं हम, इससे हम चाय नहीं छानते हैं। तो इसका आप, इसके लिए आप एक अलग छलनी रख सकते हैं अपने गार्डन में। और इस तरह से ये जो काई जम जाती है, इस पर एल्गी हो जाती है, इसको आप इसको ईज़िली रिमूव कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ पर इतनी ज़्यादा इसमें एल्गी नहीं होती है क्योंकि हम इस पर रोज़ ध्यान देते हैं अपने प्लांट पे और केवल एक से डेढ़ इंच पानी ही रखते हैं, तो वो शाम तक थोड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि एवेपोरेट हो जाता है गर्मी से, तो हम इसमें कम पानी ही रखते हैं और फिर रोज़ इसमें फ्रेश वाटर ऐड करते हैं। इसमें हमें एल्गी भी नहीं होती है, लार्वा भी नहीं होते हैं और बिल्कुल सेफ़ हमारा पॉन्ड रहता है। तो इस तरह से हमने ये कुछ दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था जिससे इसमें ये एल्गी जम गई है, तो आपको दिखा सके कि किस तरह से आप इसको रिमूव करते हैं। सबसे आसान तरीका होता है, ये पानी बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा, थोड़ी सी इसमें धुंधलाहट हो जाएगी, थोड़ा धुंधला हो जाएगा पानी, क्योंकि ये जो मिट्टी हम नीचे से जो इसमें हम हटाएंगे तो वो ऊपर आ जाएगी, लेकिन थोड़ी देर बाद वो मिट्टी अपने आप ही नीचे चली जाती है और पानी बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। तो इस तरह से बिना मछलियाँ डाले आप बिना फ़िश का यूज़ किए अपने पॉन्ड को साफ़ रख सकते हैं। तो इसमें जो आप फर्टिलाइज़र कब ऐड करें, अगर आपने सीड से ग्रो किया हुआ पौधा है तो आप जब तक उसमें ये एरियल लीव्स ना आ जाएं, जो कि एरियल लीव्स ये होती हैं जो ऊपर की तरफ इस तरह से अपने आप बिना सपोर्ट के खड़ी हो जाती हैं, तो ये एरियल लीव्स होती हैं, तो जब तक वो ना आ जाएं तब तक आप इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र ऐड ना करें। और गोबर की खाद को डालना हमने बताया हुआ है, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए किस तरह से आप इसमें फर्टिलाइज़र ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से जो ये साइड में एल्गी लग जाती है, इस छलनी से आप इसको साफ भी कर सकते हैं। बहुत आसान होता है, बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी होती है। और बहुत ज़्यादा गर्मी में भी अगर आपके पत्ते जल रहे हैं तो आप क्या कीजिए, जो आपका पॉट है या ये टब है इसको एक कपड़े से कवर कर दीजिए। आपका जो पॉट है उसमें ज़्यादा गर्मी नहीं पहुंचेगी तो पत्तियां नहीं जलेंगी। देखिए पानी बिल्कुल साफ़ हो चुका है, इसमें हल्की सी मिट्टी आपको दिखाई देगी, लेकिन थोड़ी देर बाद ये भी बैठ जाएगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.